दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे story too dear by Leo Tolstoy. तो हम इसे स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके कर्नाटका बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। जी हाँ, पूरा। अगर आपको देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, वरना दोस्तों हमारे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट चेक करें। ये कहानी पब्लिश्ड हुई थी 1897 में और इसकी सेटिंग्स रखी गई है मॉस्को में। तो चलिए दोस्तों, अब कहानी को शुरू करते हैं। तो ये है मोनाको, ये एक छोटा सा राज्य है और इस राज्य का एक राजा है और यहाँ का जो राजा है ना वो बहुत ही पॉपुलर है। और इस राजा के पास एक छोटी सी सेना है जिसमें कुछ सिपाही है और इस राजा का एक छोटा सा आर्मी है। जी हाँ, छोटा सा, इसमें ज़्यादा लोग नहीं है। और इस राज्य का जितना भी खर्च है वो चलता है यहाँ के टैक्स से, जैसे कि टोबैको का टैक्स हो गया और वाइन का टैक्स। तो अब तक इस राज्य में सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अब एक दिन अचानक से यहाँ पर हत्या हो जाती है। जी हाँ, इस बंदे ने एक बंदे का हत्या कर दिया और अब ये बंदा यानी कि जिसने मर्डर किया है ये गिरफ्तार हो चुका है। तो अब राजा इसे सज़ा देगा। तो इसके लिए राजा काउंसलिंग करता है। आप इसे पंचायत कह सकते हैं, जैसा कि गांव में होता है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग यानी कि ग्रुप ऑफ पीपल है। राजा इन सबको सभी चीज़ें बताता है। तो ये सभी कहते हैं जी हाँ, इसे सज़ा मिलना चाहिए। यहाँ पर जितने भी लोग हैं वो सभी कहते हैं कि इसे मौत की सज़ा होना चाहिए, इसका सर धड़ से अलग कर देना चाहिए। तो अब ये बात फाइनल हो गया कि इस बंदे को मार दिया जाएगा, यानी कि इसका सर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों इस राज्य में गुलेटिन नहीं है। गुलेटिन क्या होता है, मुझे उम्मीद है दोस्तों आपने पढ़ा होगा फ्रेंच रेवोल्यूशन में। अगर आपने नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता दूं। तो ये जो हिस्सा है ना, यहाँ पर बंदे का गला रखा जाता है और ऊपर से इस औज़ार को गिरा दिया जाता है। तो जो भी बंदे का सर इसके अंदर होगा उसका सर बदन से अलग हो जाएगा। ये मशीन इस राज्य के पास नहीं है। तो अब इस राज्य के जो राजा है वो एक लेटर लिखवाते हैं फ्रेंच गवर्नमेंट को। ये लेटर में लिखते हैं कि इन्हें गिलोटिन मशीन चाहिए। तो अब ये लेटर पहुंच चुका है फ्रेंच गवर्नमेंट के पास। अब एक हफ्ते बाद ये फ्रेंच गवर्नमेंट रिप्लाई करता है और कहता है कि हमें सिक्सटीन थाउजेंड फ्रैंक्स चाहिए। फ्रैंक्स दोस्तों कहते हैं फ्रेंच के करेंसी को। तो यहाँ के राजा ने यानी कि फ्रांस के राजा ने सिक्सटीन थाउजेंड फ्रैंक्स चाहिए इस मशीन के बदले। तो दोस्तों ये बात जैसे ही पता चलती है मोनाको के राजा को, इतना महंगा, हम सिर्फ इतना पैसा खर्च करें एक इंसान को मारने के लिए, वो भी जिसने किसी का मर्डर किया, हम ऐसा नहीं करेंगे। तो अब ये राजा कांटेक्ट करते हैं इटालियन गवर्नमेंट को। तो ये इटालियन गवर्नमेंट कहते हैं कि इन्हें बारह हज़ार फ्रैंक्स चाहिए। तो दोस्तों ये भी सौदा महंगा हो गया, तो यहाँ से भी राजा मशीन नहीं खरीदते। राजा बिल्कुल परेशान हो गया है क्योंकि ये सोच रहा है कि एक बंदे के पीछे मैं इतना पैसा कैसे लगा दूं। तो अब फिर से राजा काउंसलिंग करते हैं, यानी कि ग्रुप्स ऑफ पीपल फिर से आते हैं। तो अब यहाँ से लोग कहते हैं कि क्यों ना हम इस हत्यारे को आर्मी से मरवा दें, यानी कि आर्मी का कोई एक बंदा इस आदमी को मार दे।
तो इससे हमारा पैसा बच जाएगा। तो ये डील पक्का हो जाता है और अब राजा जाते हैं आर्मी के चीफ के पास। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात ये होता है कि आर्मी से एक भी बंदा रेडी नहीं होता इस मर्डरर को मारने के लिए, तो फिर से ये मर्डरर यहाँ भी बच गया। तो अब फिर से काउंसलिंग होती है। जी हाँ, एक बार फिर से काउंसलिंग होती है और फिर से ग्रुप्स ऑफ पीपल आते हैं और अब राजा फिर से कहते हैं कि आर्मी से कोई भी तैयार नहीं हुआ। तो अब ये काउंसलिंग कहती है कि हमें इसे उम्र कैद की सज़ा दे देना चाहिए। तो यहाँ पर राजा अग्री हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि इस राज्य में एक भी अच्छा लॉकअप नहीं है, यानी कि एक भी स्पेशल लॉकअप नहीं है जहाँ पर कोई इंसान उम्र कैद की सज़ा काट सके। यहाँ पर सिर्फ नॉर्मल लॉकअप है। तो अब ये राजा पता लगाने लगते हैं, यानी कि ये छानबीन करने लगते हैं कि इसे कहाँ रखा जाए। तो राजा को एक जगह मिलता है, सो इसी जगह पर अब ये हत्यारा रहेगा। तो यहाँ पर राजा एक गार्ड को भी रखते हैं ताकि ये हत्यारा यहाँ से नहीं भाग सके। अब मैं आपको थोड़ा सा इस गार्ड का काम बता दूं। तो इसका पहला काम ये है कि ये इस मर्डरर का देखभाल करेगा कि ये यहाँ से भाग ना जाए, और इसका दूसरा काम ये है कि इसे रोज़ जाना है महल और महल से खाना लाकर इसे देना है। तो अब एक साल गुजर जाता है और अब राजा जोड़ते हैं, यानी कि कितना खर्च हुआ इस मर्डरर के पीछे वो राजा काउंट करते हैं। तो राजा देखते हैं कि 600 से ज़्यादा खर्च हो गया इसके खाने में और गार्ड की सैलरी को लेकर। तो दोस्तों अब यहाँ पर राजा सोचते हैं कि अभी ये हत्यारा बहुत ही यंग है और ये अभी 30 से 40 साल और जिएगा, तो इसके पीछे बहुत खर्च है। तो अब राजा सोचते हैं क्योंकि इतना खर्च हो रहा है तो इसे कुछ और करना चाहिए। तो अब राजा फिर से एक बार काउंसिलिंग बुलाते हैं और फिर से यहाँ पर ग्रुप्स ऑफ पीपल आते हैं। तो अब यहाँ काउंसिल के लोग कहते हैं कि हमें गार्ड को वहाँ से हटा देना चाहिए, क्योंकि अगर हम गार्ड को वहाँ से हटा देंगे फिर वहाँ से हत्यारा भागेगा। तो जैसे ही हत्यारा भागेगा हम उसे पकड़ लेंगे और उसे फांसी की सज़ा दे देंगे, तो इससे वो मर जाएगा। तो यही चीज़ डिसाइड होता है और अब गार्ड को नौकरी से हटा दिया गया। तो अब अगले दिन जब इस कैदी का डिनर का टाइम होता है तो ये देखता है कि अब तक इसका खाना नहीं आया। तो अब ये यहाँ से निकलता है और ये जाता है महल। ये खुद ब खुद अकेला महल आया है और ये महल के किचन से खाना लेता है और जाकर अपने जगह पर खाता है। ऐसे ही दो दिन गुजर जाते हैं लेकिन ये यहाँ से नहीं भागता। तो अब राजा फिर से एक बार काउंसलिंग करते हैं। जी हाँ, एक बार फिर से। तो अब काउंसिल से सभी लोग कहते हैं कि हमें इसे छोड़ देना चाहिए, हमें इसे कह देना चाहिए कि हमारे पास उतना पैसा नहीं है कि हम तुम्हारा खर्च उठा सके। तो यहाँ से सभी लोग जाते हैं कैदी के पास। यहाँ पर आने के बाद ये कहते हैं कि तुम यहाँ से भाग जाओ। तो कैदी कहता है नहीं, मैं यहाँ से नहीं भागूंगा क्योंकि जो मेरा रिस्पेक्ट है ना वो ख़त्म हो गया है।
आपने मुझे जेल में डाल कर रखा है तो मेरा अब रेस्पेक्ट नहीं रहा पूरे राज्य में, तो मैं यहाँ से नहीं भाग सकता। तो अब लास्ट में एक बार फिर से काउंसिल होता है और काउंसिल के लोग कहते हैं कि हमें इसे छोड़ देना चाहिए और हमें इसे ईयरली पेंशन देना चाहिए। तो अब ये सभी लोग इस कैदी के पास आते हैं और इससे कहते हैं कि हम तुम्हें पेंशन देंगे तो तुम यहाँ से चले जाओ, हम तुम्हें ईयरली पेंशन देंगे। सो अब फाइनली ये कैदी रेडी हो जाता है, इसे हर साल 600 फ्रैंक्स मिलेंगे और जब अभी ये जा रहा है इसे 200 फ्रैंक्स मिलते हैं एडवांस में। तो अब ये मोनाको किंगडम छोड़कर चले जाता है और ये दूसरी जगह पर जाकर इस 200 फ्रैंक से यानी कि जो एडवांस में मिले थे इससे ये एक ज़मीन खरीदता है और उसके ऊपर गार्डनिंग करने लगता है। और जब भी इसका पेंशन का वक्त होता था ये वापस मोनाको आ जाता था अपने पैसे लेने के लिए और कभी-कभी ये अपना वक्त गुजारता था गेमिंग आवर्स में। तो दोस्तों यहीं पर ये कहानी एंड होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छे से समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर ले। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के साथ।